Hello Virgos, this is your bi-weekly from 16 to the 30th of November. So let's check out your reading and you may switch your role according to your situation. चलिए देखते हैं पहले आपकी एनर्जी। तो यहाँ हमारे पास सिक्स ऑफ कप है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स है और टेन ऑफ पेंटिकल्स है। ब्यूटीफुल एनर्जी, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी में हैं आप और साथ ही साथ आप एक सोलफुल कनेक्शन फील करते हैं अपने पार्टनर के साथ, कुछ अच्छी मेमोरीज शेयर करते हैं, अपने पार्टनर को याद भी करते हैं, छोटे छोटे स्टेप ले रहे हैं आप, धीरे धीरे अपने पार्टनर की तरफ बढ़ रहे हैं। और क्या बिल्डअप करना चाहते हैं आप? बिल्डअप करना चाहते हैं ब्यूटीफुल होम लाइक फैमिली और मनी की जहाँ पे अबंडेंस हो, beautiful husband wife sort of a connection हो, पुरानी कुछ यादें हैं उन्हें याद करते हैं और धीरे धीरे जो है इस कनेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। चलिए दूसरे इंसान की एनर्जी देख लेते हैं। Nine of pentacle, emperor card, lovers card and the sun card. Beautiful, आप दोनों ही काफ़ी हाई वाइब्रेशन में हैं, पॉजिटिव हैं दोनों ही, काफ़ी पॉजिटिविटी शो हो रही है आपकी रीडिंग में। आपका जो पार्टनर है वो अपनी चाहे सिंगल पावर को अम्ब्रेस कर रहा है, ठीक है, चाहे सिंगल रहना प्रेफर कर रहा है, लेकिन अपनी सेल्फ लव सेल्फ केयर को अपना ध्यान खुद रख रहा है, पैम्पर कर रहा है। तो वैसी सी एनर्जी है, कॉन्फिडेंट है अपने आप में बहुत ज़्यादा, थोड़ी ईगो प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अपनी मैस्कुलिन एनर्जी को, प्रैक्टिकल अप्रोच को पूरा जागृत किया हुआ है। ट्रू लव आपके साथ डेफिनेटली है, एक सोलफुल सा कनेक्शन फील करता है और काफ़ी खुश है इस वक्त आपका पार्टनर, अपनी सोल को अम्ब्रेस करने में लगा हुआ है, ऐसा मुझे लग रहा है। चलिए फाइनल आउटकम देख लेते हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स, आप दोनों के अंदर पैशन की कोई कमी नहीं है, अट्रैक्शन की कोई कमी नहीं है और मुझे लगता है आप दोनों में से एक कोई बहुत जल्द दूसरे को अप्रोच करने वाला है पूरे पैशन के साथ। लेकिन bottom of the deck eight of swords है, लेकिन को, आप में से कोई एक इंसान है जिसे कुछ डर भी है लेकिन फिर भी मैनिफेस्ट कर रहा है इस कनेक्शन को। कोई फियर्स हैं खुद के बनाए हुए अपने माइंड में जो कि उन फियर से बाहर आने की ज़रूरत है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सब पॉजिटिव पॉजिटिव है। आपका पार्टनर जो ये इंसान है किसी और इंसान के साथ नहीं है, नो, कोई दूसरा तीसरा इंसान इस, इसकी लाइफ में नहीं है, ठीक है। चलिए हम एडवाइस ले लेते हैं। सबसे पहले Hilarion, divine healing, honour your sensitivity, retreat to recharge and heal, your light can support others. तो जो भी देख रहे हैं वीडियोस, आपके अंदर हीलिंग पावर है, या तो आप खुद को हील कर रहे हैं या आप दूसरों को अपनी लाइट से हील कर रहे हैं। Change and transition, archangel Ariel, thank you Ariel for leading me safely through this change. किसी तरीके का चेंज आपकी लाइफ में आ रहा है, किसी चेंजिंग प्रोसेस से आप गुजर रहे हैं, ठीक है। चलिए लव मैसेज देख लेते हैं आपके पार्टनर की तरफ से। I try to stop that feelings. अच्छा, okay, sorry friends, I try to stop those feelings, but now you are burning hotter and brighter than ever within me. आपका पार्टनर जितनी अपनी फीलिंग्स आपके लिए छुपाने की कोशिश करता है वो उतनी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। You are always safe with me. तो वो आपको कहना चाहता है कि आप अपने पार्टनर के साथ हमेशा सेफ हैं। I was not looking for this, I don't know how to deal with this. Real में वो आपके जैसे इंसान से शायद प्यार में नहीं पड़ते, लेकिन उसे नहीं पता कि, अ, कैसे वो जो है आपके साथ लव में पड़ गए हैं और कैसे इसे आगे बढ़ाएं। तो वो चीज़ जो है आपके पार्टनर को समझ नहीं आ रही है, लेकिन यहाँ प्यार की मुझे कमी नहीं दिखाई दे रही, राइट। चलिए, ये छोटी सी रीडिंग थी। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कैसी लगी। Okay friends, bye bye.